दोस्तों, Shark Tank India ka Season 3 खत्म हो चुका है और ऐसा लग रहा है कि जैसे वो हाइप जो Season 1 में थी वो अब सिर्फ Controversies बनकर बाहर निकलकर आ रही है। लेकिन Season 1 में कम से कम fights natural तो थी। अब तो Shark Tank और Big Boss में कोई फर्क ही नजर नहीं आ रहा, सब कुछ scripted लग रहा है। ये एक और नया ट्रेंड आपको देखने को मिला होगा कि जिन फाउंडर्स को Shark Tank पर डील नहीं मिली वो भी podcast पर आकर अपनी भड़ास निकाल रहे हैं।
यार वो फीडबैक नहीं था, वो अटैक्स थे, वो लाइंस है ना, those are very strong lines to say. It's like
हम इक्विटी कमिट कर रहे हैं, 1% कंपनी की इक्विटी देने के लिए रेडी है, तो सामने वाला भी कमिटमेंट दे।
हम्म।
विनीता बोली जा रही थी, बोली जा रही थी, दस बार सेम चीज़ कि ठीक है मेरी पैकेजिंग अच्छी नहीं है,
Shark Tank का hype तो छोड़ दो, viewership भी उतनी नहीं रही। जो Season 1 में 150 million viewers ने देखा था वो Season 3 में 12.5 million हो चुके हैं और हर सीजन के साथ साथ reputation और भी बिगड़ती जा रही है। चीजें सच में इतनी बुरी हैं कि अगर ऐसा ही चलता रहा तो शायद शो सच में बंद हो सकता है। तो Shark Tank में विमेंस एथलीजर ब्रांड आस्ते आया हुआ था। वो leggings, sport bras, tank tops बनाते हैं। वो 2% के लिए 80 लाख रुपीस मांगने आए थे, लेकिन पिच के एंड में उन्होंने शार्क्स को बताया कि उनके पास 1.5 करोड़ रुपए का स्टॉक तो 6 महीने से पड़ा हुआ है और अकाउंट में पैसे बिल्कुल भी नहीं बचे हैं। जिस पर विनीता ने उनसे कहा कि उनमें फाइनेंशियल डिसिप्लिन नहीं है कि 10 करोड़ रुपए उन्होंने ऐसे ही खर्च कर दिए सिर्फ मार्केटिंग में। अमन और नमिता ने भी यही कहा कि इन्वेस्ट करने के लिए बिजनेस है ही नहीं, क्योंकि रिटर्न ऑर्डर्स भी नहीं आ रहे थे। बाद में आस्ते के फाउंडर जीविका त्यागी ने आयुष्मान पंडिता के पॉडकास्ट पर आकर बताया कि उन्होंने सोनी को बोल रखा था कि वो नहीं चाहते कि उनका एपिसोड एयर हो,
एक्चुअली सोनी वालों को ये बात लिखी कि हम चाहते ही नहीं हमारा एपिसोड एयर हो। हमें फ़ोन भी आया था जिस दिन एयर होने वाला है, उस, उस दिन आया था, जबकि उन्होंने बोला था एक हफ्ते पहले बता देंगे। I told them I do not want it to be aired, please try.
क्योंकि उनको विनीता का एटीट्यूड पसंद नहीं आया और उन्हें लगा कि वो उनसे बदतमीजी से बात कर रही थी।
मैंने ये बिल्कुल नहीं सोचा था कि कोई वुमेन स्पेशली मुझसे एक पब्लिक प्लेटफॉर्म पे आके एक लाउड पिच पे बैक टू बैक बदतमीजी से बात करेगी। मुझे सच में नहीं, इस बात के लिए मैं बिल्कुल प्रिपेयर्ड नहीं।
लेकिन अगर आप वो एपिसोड ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि दरअसल विनीता आस्ते को लेकर एक्साइटेड थी और जितना एपिसोड पर दिखाया गया उनका क्रिटिसिज्म भी काफी कंस्ट्रक्टिव था और होगा भी। सब जानते हैं कि विनीता खुद अल्ट्रा मैराथन रनर हैं और हेल्थ और फिटनेस के बारे में बहुत ज्यादा सीरियस भी हैं। वो तो अपने प्रेगनेंसी के वक्त भी हाफ मैराथन्स दौड़ती थी, ये उन्होंने खुद कहा है। इवन Season 1 में फलहारी, जिसे अशनीर ने क्या कुछ नहीं सुनाया था, उसे भी विनीता ने एक ऑफर दिया था क्योंकि उनको पैकेज फ्रूट्स के बिजनेस में इंटरेस्ट था, जबकि फलहारी के बिजनेस में और फाउंडर्स में काफी प्रॉब्लम्स थी। लेकिन आस्ते अकेला ब्रांड नहीं है। हाउस ऑफ ब्यूटी की फाउंडर विभूति अरोरा ने भी यही कहा कि विनीता उनके पैकेजिंग के बारे में बोले ही जा रही थी।
ठीक है मेरी पैकेजिंग अच्छी नहीं है, पर मुझे मौका तो दो बोलने का, मुझे बताओ, इसीलिए तो मैं आई हूँ आपके पास हेल्प मांगने के।
और ये भी आयुष्मान पंडिता के पॉडकास्ट पर आई थी। इनफैक्ट दोनों फाउंडर्स किसी व्हाट्सएप ग्रुप का हिस्सा हैं जहां सारे Shark Tank के 40-45 पिचर्स की विनीता के बारे में यही शिकायत थी। और आप देखोगे शो के बाद एक तरह से फाउंडर्स पॉडकास्ट पर जा रहे हैं अपनी साइड की कहानी बताने के लिए, जो एक तरह से फेयर है। उन्हें हक है अपनी कहानी बताने का, खासकर क्योंकि शो पर एक डेढ़ घंटे के पिच के 20-25 मिनट के फुटेज में एडिट कर दिया जाता है और फिर उसे रिलीज किया जाता है। लेकिन Season 1 के गुड गुड पिगी, फलहारी, सिपलाइन, नेबल फुकाई वाले पिचेस के मुकाबले तो ये पिचेस में क्रिटिसिज्म कुछ भी नहीं था। जब कोई भी फाउंडर Shark Tank पर जा रहा है तो उतना प्रिपेयर्ड होना जरूरी है, क्योंकि आप Shark Tank पर जा रहे हो, शार्क्स आपके पास नहीं आ रहे हैं, लेकिन आपको अपने प्रोडक्ट पर विश्वास है तो उसे डिफेंड करना आना चाहिए। फिर अगर अश्नीर होते तो शायद फाउंडर्स झेल ही नहीं पाते। नेक्स्ट, कई फाउंडर्स का यह भी कहना है कि उन्हें शो पर जो रकम कमिट की गई थी वो शार्क्स ने बाद में ऑफ स्क्रीन जाकर इन्वेस्ट करने से मना कर दिया। इसमें अश्नीर ने भी कहा कि शार्क्स ड्यू डिलिजेंस का बहाना देते हैं, जबकि सौ-सौ करोड़ इन्वेस्ट वो करना ही नहीं चाहते हैं, क्योंकि मार्केट में कोई पैसा डाल नहीं रहा।
अगर आप स्टार्टअप सीन में देखोगे 2022 में आधी डील हुई है या आधी से भी कम डील हुई है जितनी 2021 में हुई थी। बट अगर आप Shark Tank में देखोगे, Shark Tank season 2 में commitment have been more than season 1, which sort of surprised me. जब ओवरऑल मार्केट ठंडी पड़ रही है तो Shark Tank में कौन सी आग लगी हुई है? शार्क्स के पास पैसे कहाँ से आते हैं? 2021 everyone was flush with cash, ठीक है, आपके बैंक अकाउंट में पैसे पड़े थे तो आप खेल सकते थे। 2022 में आपके पास पैसे ही नहीं है। <laughs> ठीक है, फैक्ट तो ये है। फिर जब टीवी पे चला गया, शो हो गया, अब जब लोग बोल रहे हैं हाँ ठीक है आपने कमिट करा पैसे दो, तब सच्चाई आ रही है कि नहीं, लोग बोल रहे हैं डिलीजेंस में ये निकल गया वो लग गया। यार डिलीजेंस तो पिछले सीजन में भी हुई थी ना।
करेक्ट.
तो अब उसका वही है कि सबको महात्मा बनना है टीवी पे जाके। हम तो ऐसे ही पागल थे ना, वहां पे लोगों को झाड़ते थे।
लेकिन शार्क्स का यह कहना है कि ड्यू डिलिजेंस में ऐसी बहुत सारी चीजें सामने आई हैं जिससे वो इन्वेस्ट नहीं कर सकते। जैसे फाउंडर्स पैसा मिलने के बाद घोस्ट कर देते हैं, फोन कॉल्स भी नहीं उठाते, कंपनी के इंटरनल मामलों में खराबियां या रेड फ्लैग्स नजर आते हैं। नंबर्स जो उन्होंने Shark Tank पर कोट किए थे और जो बाद में पता चलते हैं वो टोटली अलग होते हैं। कई बार ऐसा भी हुआ है कि फाउंडर Shark Tank के वैल्यूएशन का इस्तेमाल करके बाहर मार्केट में और भी बेहतर वैल्यूएशन ढूंढने निकल पड़ते हैं। और वर्स्ट केस सिनेरियो में तो ये भी होता है कि फाउंडर्स इन्वेस्टर्स के पैसे उड़ाते हैं। तो जब दो सीजन में शार्क्स को उसी तरह के इशारे नजर आते हैं तो वो अगली बार ऑब्वियसली चौकन्ने हो जाएंगे
You know, in this, uh, third season, uh, in 2 weeks, there is a deal which is already shown. That guy is not responding already.
Yeah.
और ऐसी डील्स को पहले ही ना कर देंगे। इसीलिए 60% फाइनलाइज ही नहीं हो पाती। इन Controversies की वजह से Shark Tank में कितने जेन्युइन फाउंडर्स आ रहे हैं और कितने ड्रामेबाजी के लिए आ रहे हैं, ये भी अब पता नहीं चल रहा। तो वहीं एक ये भी नजरिया हो सकता है कि फाउंडर्स को अपनी कहानी बताने के लिए पॉडकास्ट और यूट्यूब चैनल्स पर मंच मिल जाता है। लेकिन इन Controversies के कारण Shark Tank के बारे में कुछ सही सवाल खड़े हो रहे हैं। पहला तो Shark Tank reality show है, यानी शो पर जितनी मर्जी चाहे कुछ भी दिखा दो, असली धंधा शो के बाद जाकर शुरू होता है शार्क्स और फाउंडर्स दोनों के लिए। दूसरा, एंड ऑफ the day पैसा शार्क्स का लग रहा है, हमारा तो नहीं। तो जो भी फैसला होगा वो शार्क्स का ही होगा। और शार्क्स भी हर डील सिर्फ प्रॉफिट के लिए नहीं करते, शार्क्स को अपनी भी एक इमेज बनानी है। जैसे Season 1 में जुगाड़ू कमलेश आया था जिसमें पीयूष ने इन्वेस्ट किया था और इसीलिए पीयूष की जेनरोसिटी की इमेज सबको याद रहती है।
पिच ऑफ द सीजन थे जुगाड़ू कमलेश, ठीक है, जुगाड़ू कमलेश आई, पीयूष बन गए हीरो। इस बार जुगाड़ू से ऐसा कोई स्मेल भी आती थी ना, हम सारे डूब जाते थे। <laughs> अगला जुगाड़ू ये है, अरे पैसे ले ले भाई तू पहले।
उसके बाद शार्क्स वैसी ही डील ढूँढने लगे। तो शार्क्स भी सोचते हैं कि कौन सी डील करने पर जनता उनके बारे में क्या सोचेगी। अब इन Controversies को सुलझाने का एक सोल्यूशन ये हो सकता है कि अगर शार्क्स की कहानी में सच्चाई है तो शो मेकर्स को एस्क्रो सिस्टम बनाना चाहिए। मतलब अगर किसी शार्क ने 50 करोड़ कमिट किए हैं तो शो के पहले ही वो रकम एस्क्रो में रहेगी और सिर्फ और सिर्फ ड्यू डिलिजेंस के बाद ही वो रकम रिलीज हो पाएगी। आपने एक और बात नोटिस की होगी कि इस सीजन में कई सारे रॉयल्टी डील्स भी मिले हैं। Season 1 और सीजन 2 में एक भी रॉयल्टी डील नहीं हुई थी। रॉयल्टी डील जिनको नहीं पता उन्हें बता दें, रॉयल्टी डील मोस्टली शार्क्स तब ऑफर करते हैं जब उन्हें किसी तरह का एग्जिट साफ नहीं दिख रहा हो, जैसे कि कंपनी को फंडिंग में परेशानी हो सकती है या कंपनी का एक्विजिशन नहीं होने वाला है। तो ऐसे केसेस में वो इन्वेस्टमेंट करने के बदले इक्विटी की जगह या इक्विटी के साथ कंपनी के सेल्स का कुछ परसेंटेज लेंगे। मतलब मान लो अगर कंपनी 50 लाख रुपए के सेल्स करती है और शार्क्स को उसमें 5% रॉयल्टी देना पड़ रहा है, यानी कि 2.5 लाख रुपए रॉयल्टी देना पड़ेगा। Shark Tank के यूएस वर्जन में mister wonderful Kevin O'Leary royalty deals के लिए मशहूर है। हालाँकि उनके रॉयल्टी डील्स की परपेट्यूइटी होती है, मतलब जब तक कंपनी चलती है तब तक रॉयल्टी देते रहना पड़ेगा। तो Season 3 में अचानक से रॉयल्टी डील्स क्यों? इसकी दो वजह हो सकती है। या तो Shark Tank वालों को शो के इन्वेस्टमेंट के तरीकों को डाइवर्सिफाई करना था, या फिर क्योंकि शार्क्स के लिए ज्यादा आसान तरीका है, क्योंकि जितने उन्होंने लगाए हैं कम से कम उतने तो रिकवर होंगे। इसमें दूसरी वजह ज्यादा बिलीवेबल लगती है, क्योंकि 2023 में इंडिया में फंडिंग विंटर चल रही थी, यानी कि इन्वेस्टर्स मार्केट में पैसा डालने से हिचकिचा रहे थे। 2023 में स्टार्टअप फंडिंग 63% से गिर गई। वही फंडिंग जो 2022 में 1,80,000 करोड़ थी, वो 2023 में 66,908 करोड़ हो गई। इसीलिए 2023 में सिर्फ दो यूनिकॉर्न्स बने, जेप्टो और इनक्रेड। पीयूष ने खुद भी ये कहा था कि जितना मार्केट में पैसा इन्वेस्ट नहीं हो रहा है उससे ज्यादा Shark Tank पर हो रहा है।
मोटा मोटी इतने इन्वेस्टमेंट हो गए इन this winter, मतलब वहाँ पे जो टैंक में एनवायरनमेंट रहा, इसीलिए लोग देखेंगे मुझे लगता है, क्योंकि मार्केट में तो कोई पैसा डाल ही नहीं रहा है अभी, सबको डर लग रहा है। तो यहाँ पे वो जो element of hope is very high.
क्योंकि कोरोना के 2 साल बाद डायरेक्ट रशिया यूक्रेन वॉर हो गया, फिर मिडिल ईस्ट में जियोपॉलिटिकल डेवलपमेंट से ग्लोबल इकोनॉमीज स्लम्प से रिसेशन में जाने लगी। इसकी वजह से इन्वेस्टर्स मार्केट को लेकर बुलिश नहीं है और इसीलिए इन्वेस्टर्स भी सोच समझकर पैसा डाल रहे हैं और अपने मॉडल्स चेंज कर रहे हैं। मतलब कि पिचर्स को भी पिच करने के तरीकों में चेंज लेकर आना पड़ेगा। और हर कंपनी जिसका एपिसोड Shark Tank पर आता है, भले ही उन्हें डील मिले या ना मिले, वो खाली हाथ नहीं जाते।
सिर्फ एग्जाम्पल के लिए आईपीएल में 10 सेकंड के ऐड के लिए 17 से 18 लाख रुपए खर्च करने पड़ते हैं। यहां पर आपको 20 मिनट नेशनल टीवी पर फ्री में एडवर्टाइज करने को मिल रहा है। हर कंपनी को उस दिन अचानक से सेल्स में बम दिखाई देता है।
Oh wow, so almost two to two point five x का आपने जंप।
एब्सोल्युटली।
लेकिन अपना पिच एयर हो जाए इसीलिए फाउंडर्स दूसरे तरीके भी अपना सकते हैं जो एंटरटेनमेंट वैल्यू से सही हो लेकिन असली वैल्यू में जीरो हो। इस सीजन में कुल मिलाकर 12 शार्क्स थे, लेकिन नतीजे में ज्यादा फर्क नजर नहीं आ रहा। हालांकि दीपेंद्र और रितेश जैसे शार्क्स को ऑडियंस से काफी अच्छा फीडबैक मिला है, लेकिन शार्क्स को डबल करने के बाद भी अगर चीजें नहीं बदल रही, इसका मतलब लोग क्वालिटी ओवर क्वांटिटी पसंद कर रहे हैं। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करना अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। हमें कमेंट में जरूर बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।